तो ड्राइण बॉल सूपर मांगा फाइनली वाफस से आने वाली है अब इसके बारे में आज हम बात करेंगे पर आगे बनने से पहले मैं एक चीज बोलना चाहता हूं मेरा एक गोल है साल के एंड होने से पहले मेरे 5K ने तो सिसके सब्सक्राइबर जल्द से जल्द हो जाए तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर देना जिससे मेरा गोल जल्द से जल्द पूरा हो जाए तो और बिना किसी दिरे के शुरू करते हैं अच की वीडियो तो रिसनली टोया टारो ने एक इंटर्वियू में बोला था कि जल्ब से जल्ब वो नया प्रोजेक्ट चालू करने वाला है ड्राइगन बॉल सूपर मंगा का साथी साथ टोया टारो ने भी खाता कि उन्हा प्रोजेक्ट जो है हम फैंस को बहुत जादा पसंद आने वाला है क्यूंकि इस प्रोजेक्ट को बनाने में बहुत जादा महनत लगी है टोया टारो सर की क्यूंकि टोया मसर के जाने के बाद गेसी बहुत जादा लंबे ब्रेक पर चली गई थी क्योंकि टोरियो टारो चाहते हैं कि हम लोग ऐसा एक कहानी हो जो कि हम प्रांस को देखने में बहुत ज्यादा मज़ा है तो अब बात करते हैं कि ड्राइन बॉल सुपर मंगा कब आएगी अब बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई शायद सेप्टेंबर के अं पर अगर मेरी माना जाए तो शायसे हो 20 नवूंबर को आये क्योंकि फर्स एपिसोड जो आया था ड्राइन बॉल क्लासिक वो आया था 20 नवूंबर 1984 केंदर जो वो नया चाप्टर लाने वाले हैं टोयटारो वो शायस से 20 नवूंबर को ही लाने वाले हैं शायस से और शायस से जो नया चाप्टर लाने वाले हैं टोयटारो से वो शायस से ड्रागन बॉल डायमा की स्टोय लाइन फॉलो करेगा पर ये सब मेरे बस thoughts और theories हैं तो अगर जब भी भी officially राइन बॉल सूपर मांगा की रिस डेट आती है तो मैं फटा फट से आपको बता दूँगा तो गाइस आज के लिए इतना ही I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगे तो लाइक सब्क्राइब करना ना बूलिए मैं मिल तब किसी और वीडियो के शॉट के अंदर तब तक लिए बाइबाए